BhaveshKashiyani films और आई ड्रीम्स फिल्म क्राफ्ट के बैनर तले एक मराठी फिल्म Collegediary सोलह फरवरी दो हज़ार उन्नीस को देश भर के सिनेमाघरों में रिलीज होने जा रही है। इस फिल्म के निर्माता है BhaveshKashiyani. फिल्म के निर्देशक है AniketGhadage। इस फिल्म में दर्शकों को रोमांस, कॉमेडी और सच्ची दोस्ती पर आधारित कहानी दिखाई जाएगी। उम्मीद है ये दर्शकों को फिल्म पसंद आएगी।
अ, सिनेमा म्हणजे अ, मी या फिल्मचा असोसिएट डिरेक्टर आणि रायटरसुद्धा आहे. आम्ही दोघांनी, डिरेक्टर सरांनी आणि दोघांनी मिळून लिहिले. तर अ, आधीपासूनच स्क्रिप्टिंग लेवलपासून त्या प्रोसेसमध्ये इन होतो. मराठीमध्ये नवीन काहीतरी करूयात, तेच तेच प्रेमावरचे सिनेमे बघण्यात आम्हालासुद्धा कंटाळा यायला लागला होता. म्हटलं काहीतरी वेगळं सांगण्याची पद्धत आपण बदलूयात, बघूयात काय होतंय. पूर्णपणे एक्सपेरिमेंटल फिल्म आहे. अ, आम्ही भरपूर हिरो शोधत होतो. आम्हाला हिरो म्हणजे चिकना चोपडा हिरो नको होता, अ, दाढीवाला आपल्यातला जो वाटेल, आपल्यातला जसा वाटेल असा हिरो गरजेचा होता. आम्ही शोधत असताना शोधत असताना मी स्वतःही शोधत होतो आणि एक दिवशी अनिकेतने मला सांगितलं की ओके आता तूच कर, नाही आपल्याला आपल्याकडे वेळ आता. आणि त्यानंतर मी असोसिएट असो असोसिएट होऊन या फिल्मचा हिरो झालो. हिरो होण्याची अशी हे आहे.
मी ऑडिशन द्यायला गेले होते या फिल्मचं आणि मग एक दिवस माझं ऑडिशन खरंच फार चांगलं नव्हतं झालं, पण मला फोन आला की अ, तू या फिल्मसाठी सिलेक्ट झाली आहेस आणि मग ही प्रोसेस सुरू झाली. माझी सिम्पल साधी प्रोसेस आहे, मी ऑडिशन देऊन या फिल्ममध्ये सिलेक्ट झाले.
भूमिका केली त्याचं नाव आहे अनिल. नॉर्मल एका कॉलेज कॉलेज गोईंग बॉय आहे, हॉस्टेलला बाहेरून आला राहिला आहे. काही गोष्टींमुळं काही गोष्टींमुळे एका माणसाच्या आयुष्यात बदल होऊन तो कितपत अ, वेगळा बनू शकतो, त्याच्या आयुष्यात काही अ, त्रास, काही गोष्टी घडल्यामुळे त्या माणसाचा किती कितपत चेंज होऊ शकतो या फिल्ममध्ये दाखवण्याचा प्रयत्न केला आहे. तारखेला फिल्म येते. फिल्म बनवणं म्हणजे अ, तेवढी सोपी गोष्ट नाही. आमचे दोन अडीच वर्षांचे कष्ट, सगळ्या शंभर लोकांचे कष्ट त्यामध्ये आहेत. जरूर नवीन फेसेस आहेत, नवीन फेसेस आहेत, पूर्णपणे नवीन तुम्हाला सगळं बघायला मिळतील. एकही एकही नॉन कॅरेक्टर यात नाही आहे. तर एक्सपेरिमेंटल फिल्म आहे. अ, ल- पाच वेगवेगळ्या भाषेतली गाणी यात आहेत. अ, ब- गोष्ट तीच आहे, गोष्ट साधीच आहे, फक्त दाखवण्याची पद्धत आम्ही वेगळी आणली आहे. ती जरा ती बघायला तुम्हाला मराठी ऑडियन्सला नक्कीच मजा येईल. काहीतरी वेगळं पाहतोय. बरेच लोकांचं असं म्हणणं आलं की मराठी सिनेमा हा कुठे कुठूनच वाटत नाही आहे, म्हणजे हा थोडासा साऊथ स्टाईल त्या साईडचा वाटतोय, पण हा नक्कीच पूर्णपणे मराठी सिनेमा आहे. यातली गाणी फक्त वेगळ्या भाषेतली आहेत. तर अ, खूप कष्टानंतर खूप वेगवेगळ्या ह्याच्यातनं फिल्म सोळा तारखेपर्यंत पोहोचते. होप सो सगळेच त्याला प्रेम देतील.
एक्सपेरिमेंटल आहे, बऱ्याच गोष्टी नवीन आहेत, जसं गाणी, जसं हा बोलला गाणी नवीन आहेत किंवा दाखवण्याची एक पद्धत अ, नवीन आहे आणि हां, आणि तेच नवीन लोक आहेत, सगळी नवीन लोक आहेत. सो नवीन लोकही काय करू शकतात ते हे लोकांना बघायला आवडावं किंवा हे ही फिल्म लोकांना आवडावी एवढीच अपेक्षा आहे.
फिल्म है, इसके पहले तीन फिल्म हुए, बट अभी वो लाइनअप में है तीनों तीनों फिल्म। ये पहली फिल्म है जो रिलीज हो रही है मेरी। इसके बाद में जो फिल्म आएगी वो तो अच्छी रहेगी, बट ये जो फिल्म है, ये जो इसके पहले जो तीन फिल्म हुए वो कमर्शियल फिल्म है, और ये फिल्म है जो पहली मराठी फिल्म है जो इसमें मैं रियलिस्टिक अभिनय कर रहा हूँ। और एक कलाकार को मतलब एक्टिंग करना पड़े तो कमर्शियल पंच निकालने की जगह ढूंढता रहता है, और ये फिल्म में बहुत उल्टा हुआ है। जो नेचुरल अपन जैसे रहते हैं, जैसे रियल लाइफ में अपन है, वैसा ही एक्टिंग करना था, तो बहुत हार्ड गया, जैसे आनंद ने बताया, बहुत डिफिकल्ट था हमारे लिए। पर हमारे असिस्टेंट डायरेक्टर जो एक्टिंग हमारे से करते थे, हमारा वर्कशॉप हुआ था एक डेढ़ महीने पहले ही, जब स्क्रीन टेस्ट हुई थी तब से हमारा प्रोसेसिंग शुरू था कि बाबा ये अपने को ऐसा करना है, तब से फिर हमने कर लिया। मेरे को आनंद ने, अनिकेत सर ने बहुत सपोर्ट किया है फिल्म को, thank you so much उनको भी।
हेलो, मैं वैष्णवी शिंदे। मूवी में मेरा नाम वैष्णवी ही है। अ, जो शैतानी करती है, जो अ, लोगों से अ, अलग तरह से बात करती है, लेकिन सबकी प्यारी होती है, ऐसा।
खड़े सर।
हाँ, खड़ूस है, जो खड़ूस है, ऐसा मेरा कैरेक्टर है। और अ, सबने बहुत सपोर्ट किया है। अनिकेत सर ने एक्टिंग हमसे निका, निक, अ, निकाल ली। हाँ, मतलब आप ऐसे करो, आप ऐसे करो, ऐसे अनिकेत सर ने बताया हमको। फिर तब जाके ये सब लोगों की मेहनत से collegediary बनी है।
नमस्ते, मेरा नाम आनंद बुरड़। इसके पहले मैंने मराठी फिल्म्स उर्फी है, ऑनलाइन बिनलाइन और ऐसे बहुत सारी है जो जिसमें कैरेक्टर रोल्स किए हैं। ये फर्स्ट फिल्म होगी जिसमें मैं एज ए लीड लोगों के सामने आ रहा हूँ और इसके बाद में भी लाइनअप पे और दो फिल्में हैं जिसमें एक है उसमें लीड हूँ। बट ये फिल्म का जॉनर जो था natural acting, subtle acting. So इसके पहले जो हम कर रहे थे थिएटर एक्टिंग या कमर्शियल ड्रामा था। सो ये फिल्म में कंटेंट थोड़ा बहुत कमर्शियल है, लेकिन जो एक्टिंग है वो टोटली रियलिस्टिक एक्टिंग है। सो ये बहुत ही अलग एक्सपीरियंस था और उसके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ी। और ये मतलब हम सब एग्री करेंगे कि ये सिर्फ हमने हमारे से होने वाली बात नहीं थी, पूरे टीम ने जो असिस्टेंट डायरेक्टर थे, डायरेक्टर हमारे अनिकेत घाड़गे, इनका एज सिर्फ पच्चीस है।
नहीं किया।
एट एज ऑफ पच्चीस इन्होंने ये फिल्म डायरेक्ट की है और इसको वर्ल्ड रिकॉर्ड मिला है। सो ऐसे फिल्म में हम काम कर रहे हैं और बॉलीवुड के बड़े बड़े सिंगर, मतलब हर एक आर्टिस्ट का ख्वाब होता है कि हम ऐसी कोई फिल्म करें कि जो स्क्रीन पे हम दिख रहे हैं लेकिन उनका आवाज़ चले। तो बेनी दयाल जी का सॉन्ग है कोरंगे करके, तमिल सॉन्ग है, पर उसमें हम सब दिख रहे हैं और हमारी मज़ा ऐसे चल रहा है, सब जो एक एंजॉयमेंट होता है ना collegelife का, वो सब दिखेगा। तो जो एक एनर्जी है, मतलब उनकी वजह से जो बॉलीवुड के सिंगर्स, उन्होंने हमारे लिए ये मतलब बहुत सारी चीज़ें उन्होंने ऐसे कि अंडरस्टैंडिंग में करके बहुत सारा सपोर्ट दिया है। और यहाँ पे भी बेनी दयाल आए थे आज, तो वो जो एक एनर्जी सब में है, वो एनर्जी लेके ही हम सिक्सटीन फेब को आ रहे हैं और फिल्म प्रॉमिसिंग है, आपको ज़रूर पसंद आएगी, ये मेरी गारंटी है।
मेरा नाम हेमलता रघु है।
और ये जो collegediary नाम की फिल्म जो आप अभी आप देखने वाले हैं नेक्स्ट मंथ, ये एक अलग सा रोल था और इसलिए मुझे ऐसा लगा कि आज तक मैंने ऐसा रोल कभी भी नहीं किया है, न ड्रामे में किया है न फिल्म्स में किया है। और ये एक मेरे लिए एक अलग सा एक आह्वान था, इसलिए मैंने सोचा क्यों ना मैं ये काम करूं। और ऑफ कोर्स डायरेक्टर ने भी मुझे चुन लिया था, तो मुझे ऐसा लगा कि मुझे भी हंड्रेड परसेंट उनको देना चाहिए। कोई कोई बात ऐसी हुई कि जैसे मुझे जो देहाती मराठी बोलते हैं वो मुझे बहुत अच्छी तरह तो नहीं आती थी, लेकिन हमारे डायरेक्टर ने बहुत सारी कोशिश करके मुझसे वो सब रोल अच्छी तरह करवा लिया।
एक्चुअली मैं एडिटर हूँ। अनिकेत सर के पास मैंने एडिटिंग सीखी है। तो अनिकेत सर ने मेरे को ऑनलाइन एडिट के लिए बुलाया था। तो सर बोले कि यार शुभम एक रोल है, तेरे को सूट होगा, एक बार ऑडिशन तो दे के देख। तो मैंने ऑडिशन दिया, ऑडिशन में सेलेक्ट हुआ। फिर मैंने सेट पे जाके ऑनलाइन एडिट भी करता था, सीन भी देता था, मतलब ये पूरा मतलब झोल पड़ा था। उसके बाद फिल्म होने के बाद मैंने, मेरा पार्ट ये भी था कि मैं वी एफ एक्स आर्टिस्ट था, मतलब फिल्म होने के बाद पूरा मोशन पोस्टर, मोशन ग्राफिक्स, बाकी का जो फिल्म का वी एफ एक्स है पूरा मैंने किया, मतलब एडिटिंग भी किया, मतलब ऐसा पूरा था। आ, ये जो फिल्म है वो कुछ तो अलग है, मतलब मराठी में कुछ तो नया लाने की कोशिश की हम लोगों ने, मतलब वर्ल्ड सिनेमा बोल के जो आता है ना उसके पार्ट में हमने हमने ये किया है। तो आप लोग ज़रूर देखें, आपको पसंद आएगा, कुछ तो नया है।
Basically I belong to Belgaum, Karnataka, और मैं फिल्म जो है एक्सप्लोर करने के लिए मुंबई में यहाँ वहाँ काम करता था। तो मुझे ऑडिशन के मैसेज आए थे, तो मैंने सिर्फ भेजे थे मेरे फ़ोटोज़। फिर जो डायरेक्टर है और जो विशाल जो लीड रोल कर रहा है वो एसोसिएट डायरेक्टर है, तो उन्होंने मुझे मिलने के लिए ओबराय मॉल में बुलाया था मुंबई में। तो उन्होंने देखते ही कह दिया कि ये तो सही है। फिर छोटे मोटे डायलॉग्स दिए थे वहीं पे, और जो मैं कर रहा था। फिर फिर उन्होंने मुझे स्टूडियो में बुलाया था, चिंचवड़ में मैं आया था, वहाँ पे अनिकेत दादा जो डायरेक्टर है वहाँ पे थे, तो उन्होंने कुछ डायलॉग्स दिए थे, फिर वो किए मैंने। तो मैं चार पाँच साल से थिएटर सीख रहा हूँ, बेलगाम में थिएटर वगैरह एक्सप्लोर कर रहा था। तो जो थिएटरिकल एक्टिंग है।
तमिल मलयालम फिल्म देख के बड़ा हुआ हूँ, ओवरसीज़ वाले फिल्म देखता हूँ, वर्ल्ड सिनेमा वाले फिल्म देखता हूँ। मेन जो मेन स्ट्रीम के फिल्म है वो मैं कम देखता हूँ। जैसे कि मराठी में ज़्यादा से ट्रीटमेंट नहीं आती, मराठी में एक एक्सपेरिमेंटल ज़्यादा नहीं होता मराठी में। और आ, मालूम नहीं क्यों, लेकिन आ, वो स, क्या वो बोलते हैं उसको, वो साहसिक भी है कि क्योंकि एक्सपेरिमेंटल नहीं होता। अगर फिल्म एक्सपेरिमेंटल मराठी में बनने लगी, ऑलरेडी जो बनती है वो उतनी कमा, कमाती नहीं, बॉक्स ऑफिस उतना कमाता नहीं। अगर एक्सपेरिमेंटल बनाएंगे तो क्या होगा, ये डर तो होगा ही सबको। फिर भी एक अभी ट्राई किया है मराठी में एक्सपेरिमेंटल करने का, एक ट्राई किया है।
फिल्म में अपने को सिर्फ एक लोकेशन है, लोनावाला में तुंगार लेकर के उधर का एक लोकेशन है, गुरुकुल है, उसके आसपास का ही सब लोकेशन है फिल्म। ऑडियंस के लिए तो ये कहना चाहूँगा, फिल्म देखने के लिए जब जाओगे तो आ, ऐसा दिमाग में ऐसा कुछ लेके मत जाइए कि मैं इससे कुछ सीखूंगा, कुछ सीखने के लिए जाऊंगा, ऐसा मत जाइए। पूरा इंटरटेनमेंट पैकेज है। आप कौन सा भी पहलू देखिए, स्टार्ट टू एंड, डायरेक्शन देखिए, शॉर्ट वाइज डिवीजन देखिए, एंगल्स देखिए, म्यूजिक देखिए, आर्टिस्ट का एक्ट देखिए, बी जी एम देखिए, बैकग्राउंड देखिए, सब आपके लिए नया एक्सपेरिमेंटल रहेगा। ट्रीटमेंट, मैं तो ट्रीटमेंट पे बहुत ये करता हूँ कि ट्रीटमेंट देखिए, फिल्म का ट्रीटमेंट देखिए।
Collegediary movie है और MARATHI MOVIE है और हमने ये बहुत ही मेहनत करके बनाई है। और आप जब देखेंगे, म्यूज़िक आज लॉन्च हुआ है और बहुत ही अच्छी तरह से हुआ है। और आप देखिए, रिलीज़ हो रहा है सोलह फरवरी को। अच्छा लग रहा है, पिक्चर अच्छी बनी है और आप लोग भी जब देखेंगे तो आपको बहुत पसंद आएगी। और सोलह फरवरी को आ रही है फिल्म, ज़रूर देखिए CollegeDiary.
नमस्कार, मेरा नाम अविनाश दिलीप खेड़ेकर है। Collegediary इस फिल्म में मैं विलन की ये कर रहा हूँ, विलन निभा रहा हूँ और फिल्म कंप्लीट हुई है, बहुत खुशी हो रही है इसके इस वजह से। बहुत टफ था। <laughs> अगर आप देखेंगे फिल्म में कि यहाँ इसमें बहुत गाली गलौच है, स्मोक है, सिगरेट्स है, ये ये सब इन चीज़ों को हैंडल करना, यानी कि एक कैरेक्टर प्ले करना और उसके बाद वो कैरेक्टर छोड़ना, ये होता नहीं है। एक होता है कि आप कैरेक्टर कर देते हैं, आप फिल्म करते हो और उस फिल्म के बाद उस कैरेक्टर का आप पे एक जो एक